कलयुग में समय समय पर चमत्कार देखने को मिलते ही रहते हैं। ऐसा ही एक चमत्कार बेटमा से महज ढाई किलोमीटर दूरी पर सलमपुर ग्राम पंचायत के अंतर्गत आने वाले ग्राम शंकरपुरा में देखने को मिला, जहां गांव के किनारे स्थित हनुमान मंदिर में स्थापित हनुमान प्रतिमा में अचानक दरार देखी गई। बेटमा के सबसे करीब ग्राम पंचायत सलमपुर के अंतर्गत आने वाले ग्राम शंकरपुर में शनिवार सुबह जब मंदिर में हनुमान जी को चोला चढ़ाने आए तो उन्हें यह चमत्कार दिखाई दिया। गांव के करण सिंह ने बताया कि सुबह जब वे आए तो उन्होंने प्रतिमा को इस तरह खंडित देखा। देखने के बाद चोला नहीं चढ़ाया और इसे भगवान का चमत्कार मान सभी ग्रामीणों को इसकी सूचना दी, जिसके बाद मंदिर में भक्तों की आवाजाही बढ़ गई। आपको बता दें कि शंकरपुरा गांव बेटमा में आयोजित होने वाले प्रसिद्ध दशहरा उत्सव के मैदान से लगा हुआ गांव है और इस मंदिर की दूरी यहां से महज 500 मीटर के करीब है। प्रतिमा में दरार पड़ने की यह घटना गांव के लोगों के लिए एक चमत्कार से कम नहीं है। भक्त इसे अलग अलग रूप में देख इसे प्रभु इच्छा मान रहे हैं। बेटमा इंदौर से राजेंद्र सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
क्या चमत्कार हुआ है मंदिर में, क्या मूर्ति दिखी है आपको?
कल शनिवार था तो हम चोला चढ़ाने आए थे मंदिर में, तो देखा तो मूर्ति खंडी दिखी, फटी हुई, तो हमने चोला चढ़ाया नहीं। ये चमत्कार देखा, इसलिए मैं बताया आपको।
कब आए थे आप मंदिर में? सुबह?
कल सुबह आए थे, सुबह सात बजे।
शाम को कब आए थे? अच्छा, मंदिर कितना पुराना है ये?
हाँ, मंदिर तो बहुत पुराना है, मूर्ति तो अभी पच्चीस साल से बिठाई है उसको, और मंदिर तो बहुत पुराना, हमको भी नहीं पता कब से बना है ये मंदिर।
तो ये जो दिखा है चमत्कार, इसको आप क्या मानते हैं?
चमत्कारी है।
क्या नाम है आपका?
मेरा करण सिंह।
बोल सियावर रामचंद्र भगवान की जय, पवन सुत हनुमान जी की जय। आज जो है 2023 में नया चमत्कार हनुमान जी के स्थान पे देखने में आया हमको। मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में भगत लोग चोला चढ़ाने के लिए आए और यहाँ पे देखा गया तो जो है तिराड़ पड़ी हुई हनुमान जी के वहाँ पे है। करीबन 25-30 साल पहले ये मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा मैंने मोहनदास वैष्णव ने करवाई थी पूरा गांव के समक्ष। और आज जो ये गांव के लोगों ने मेरे को बताया तब मैं आके यहाँ हनुमान जी का दर्शन कर रहा हूँ और देख रहा हूँ। बोल राजा रामचंद्र भगवान की जय, हनुमान जी महाराज की जय।
नमस्कार साथियों, मैं इस समय खड़ा हूँ बेटमा क्षेत्र के एक सलमपुर ग्राम पंचायत के अंतर्गत आने वाले एक गांव शंकरपुरा में, जहां पर आज एक अद्भुत चमत्कार देखने को मिला है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं साइड में जो मूर्ति दिख रही है आपको हनुमान जी की, ये गांव से बस थोड़ी सी दूरी पर ही है, गांव के जिसको खेड़ापति हनुमान जी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर एक मूर्ति में, इस मूर्ति में एक अजीब सा एक हलचल दिखी, एक चमत्कार जिसे हम कह सकते हैं, ये देखने को मिला है। ये हनुमान जी की मूर्ति में थोड़ी सी गांव के लोगों का कहना है कि ये बहुत अच्छा चमत्कार है। कुछ थोड़ी सी जब कल यहाँ कुछ लोग चोला चढ़ाने के लिए आए थे तो उस समय उन्हें ये देखने को मिला है कि यहाँ की मूर्ति में कुछ तिराड़ आई और वो किस तरीके की आई, आई मैं आपको दिखाता दिखाऊंगा कि ये मूर्ति में जो तिराड़ आई है ये किस तरीके से आई। आप देख सकते हैं ये यहाँ पे दिख रही है मूर्ति में जो तिराड़ आई है, ये प्राचीन मंदिर बताया जा रहा है। और जो इस मूर्ति में जिसमें ये दिखाई दे रही है, जो चमत्कार जो देखने को मिल रहा है, ये च, ये चमत्कार जो देखने को मिल रहा है, ये मूर्ति जो बताई जा रही है पच्चीस साल पहले स्थापित की गई थी, बीस से पच्चीस साल पुरानी स्थापित की हुई मूर्ति है। आसपास ये जो आपको मूर्ति दिखाई दे रही है ये इससे भी पुरानी मूर्ति है जो पहले से ही यहाँ पर है। मंदिर भी काफ़ी पुराना है। अब ये जो देखने को मिल रहा है ये एक बड़ा ही चमत्कार देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं ये जो गांव है ये बेटमा से महज दो से ढाई किलोमीटर पड़ता है और जो यहाँ पर प्रसिद्ध जहाँ पर दशहरा उत्सव आयोजन होता है वहाँ से मात्र आधा किलोमीटर की दूरी पर ही ये स्थित है, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये जो चमत्कार जो देखने को मिल रहा है, यहाँ के लोगों का कहना है कि इस तरीके का चमत्कार यहाँ पहले पहली बार देखने को मिला है। अब वो इसे लेकर कुछ आगे की रणनीति तैयार कर रहे हैं, भविष्य के कुछ आयोजन की तैयारी कर रहे हैं। अब वो इसे लेकर कुछ आगे की रणनीति तैयार कर रहे हैं, भविष्य के कुछ आयोजन की तैयारी कर रहे हैं। तो हमारे साथ गांव के पटेल भी जुड़े हुए हैं, हम उनसे पूछेंगे ये ये जो चमत्कार देखने को मिल रहा है इसे आप किस तरीके से समझेंगे, क्या बोलेंगे आप इसके बारे में?
सर पहले तो हमें ये मालूम नहीं है, बहुत पुरानी मंदिर है और ये नई मूर्ति जो बिठाई थे बीस पच्चीस साल के बीच के अंदर, और ये गुरुजी के माथुआ से सब गांव वाले इकट्ठे करके और ये मूर्ति बिठाई गई थी। और ये पहली बार चमत्कार हम देख रहे हैं कि आप प्रूफ कैसे इसमें तराड़ पड़ी, मतलब मूर्ति के साथ।
तो आपने देखा ये गांव के पटेल साहब बता रहे थे कि ये चीज़ें जो है पहली बार देखने को मिली है। अब ये कलयुग में जो बैठे हुए हनुमान जी उनका चमत्कार ही कह सकते हैं। अब आगे इसको लेकर गांव के पटेल और जो गांव की राजनीति, गांव के नेता लोग क्या करते हैं, ये आगे देखने वाली बात होगी। SW 24 news के लिए राजेंद्र सूर्यवंशी।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।